आज की प्रोटीन रिच डिश देखने के बाद आपको प्रोटीन की जुरूरत कभी नहीं पड़ेगी बहुत सारे विवेज ने रिक्वेस्ट किया था कि कुछ हेल्दी और नुट्रिशिस डिश में उनके साथ शेर करो तो आज मिले के आई हूँ एक सूपर हेल्दी सालेड जो की है प्रोटीन सालेड बिना टाइम वेस्ट करें चलो इसको बनाते तो प्रोटीन सालेड के लिए एक बाउल में लेंगे बॉयल चने इसको मैंने साथ से आठ गंटे सोक करके बॉयल कर लिया है इस आरक ग्रेड सोर्स ओ वेजटेरियन प्रोटीन सालेड बनाने के लिए इनको एक बाउल में डाल लेंगे इनको हमें उतना ही बॉयल करना है कि इनकी उपर की लेर ना निकले ये थोड़े खिले खिले दिखें तो मैंने लगबग 2 कप चने लिये हैं अब हम डाल रहे हैं अनदर रिच सोर्स ओफ प्रोटीन पनीर जिसे कि हम सब को पता है पनीर के अंदर प्रोटीन की मातरा भरपूर होती है उसके बाद डालेंगे 1 कप चॉप्ट टमैटोस इनको मैंने बारीक बारीक काट लिया है फिर हम डालेंगे अपने सालेट के अंदर चॉप्ट अनियन्स उसके बाद बिना चिले निसली कट अन डाइस क्यूकंबर विच इस अ गुट सोर्स ओफ फाइबर अब हम डालेंगे रोस्टिट पीनट्स अगेन विच गिब्स उस हाई प्रोटीन एन हेल्दी फाट उसके बाद डालेंगे स्प्राउट्स ये अंकुरित मूंग डाल मैंने मार्केट से लिये आप इसको बहुत असानी से घर पे बना सकते हैं डाल को एक रात भिगो के दिन बर सूती कपड़े में लपेट कर रखें आपकी डाल अंकुरित हो जाएगी अंकुरित होने से इसकी प्रोटीन की मातरा और बढ़ जाती है लास्ली डालेंगे इसमें फ्रेशली चॉप्ट कोरियंडर लीज यानि की धनिया पत्ता अब बनाएंगे हम इसके लिए सीजनेंग उसके लिए एक बाउल में लेंगे एक चमच ओलेंगे ये ओल डालना ओप्शनल है आप चाहें तो ना डालें ये सैलेट को थोड़ा ग्लॉसी लुक देता है अब लेंगे हम एक चमच लेमन जूस अगें अ गुट सोर्स अ वितामिन C तो गिव ए लिटल तांगी टेस्ट उसके बाद लेंगे हम एक चमच नमक आदा चमच काला नमक एक चमच चात मसाला और आदा चमच बुना हुआ जीरा थोड़ी सी काले मिट्च टेस्ट के लिए एंड हां ब्लाक पैपर इस अल्सो गुट सोर्स ओफ आयरन अपनी सीजनिंग को अब हम अच्छे से मिला लेंगे इससे हमारा सालड बहुत ही चटपटा और पैपरी बनेगा इसको अब हम अपने बड़े वाले बाउल में फिला कर पोर कर लेंगे और उपर से डालेंगे फाइनली चॉप्ट ग्रीन चिली यहां पर मैंने दो छोटी-छोटी हरीमिर्च ली है अब सभी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे ताकि हमारी सीजनिंग के फ्लेवर हमारे सालड में अच्छे से मिक्स हो जाए एक चीज का ध्यान रखें कि हमें स प्राउटेट काले चने भी डाल सकते हैं अगर थोड़ा कॉंटिनेंटल टेस्ट देना है तो इटालियन सीजनिंग भी डाल सकते हैं तो लो हमारा प्रोटीन सालड बनके तयार है फील फ्री तो एड वटेवर यू लाइक जैसे की ड्राइ फ्रूट्स, फ्रूट्स, पॉम जब भी आप सलड का नाम सुनते होगे तो आपके दिमाग में आता होगा कि कुछ फीका या फिर टेस्टलेस होगा पर इस सलड के साथ ऐसा बिलकुल लेंगे क्योंकि इसके नडला है अमचूर, लेमन और सॉल्ट जो कि इसको खूप चटपटा टेस्ट देर रहता है तो आ आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चनल आशिमास किचन को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलें ताकि मेरी सभी न्यू वीडियो की अपलोड आपके पास उसी वक्त पहुंच आए मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में अंडिल दें टेक केर गुडबाई एंड हापी कुकिंग विथ आशिमास किचन